हेलो एवरीवन, तो आज हमारे पास है मीवी का duopods K4 और इसको मैंने फ्लिपकार्ट से परचेस किया है नौ सौ रुपये में और इसका लॉन्च प्राइस था आठ सौ रुपये और कुछ टाइम बाद ही इसका प्राइस बढ़ा के नौ सौ रुपये कर दिया है। तो बहुत सारे यूट्यूबर्स बोल रहे होंगे कि इसको परचेस कर ले, बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, लेकिन यहाँ इस चैनल में आपको ऐसा बिल्कुल नहीं मिलेगा, आपको जेन्युइन रिव्यू ही मिलेगा। जो आप बोल रहे हैं कि अच्छा प्रोडक्ट है जाके परचेस कर ले, तो उनको जो रिव्यू किए हैं वो रिव्यू यूनिट मिलता है, वो चाह के भी इसकी बुराई नहीं कर पाते हैं। तो अच्छा तो बता देंगे लेकिन आपको बुरा नहीं बता पाएंगे। तो इसको मैंने खुद परचेस किया है तो अच्छा बुरा सब जो है आपके सामने होगा। तो आपको लग रहा होगा कि ये इतना हीरो क्यों बन रहा है, तो ये रीज़न है मेरा जो है गॉगल्स लगाने का। तो हम स्टार्ट करते हैं अनबॉक्सिंग के साथ। तो ये कुछ ऐसा बॉक्स देखने को मिलता है आपको। यहाँ पे आपको प्राइसिंग फोर थाउजेंड की देखने को मिलती है और सबसे अच्छा फीचर ये है कि आप इसको दस मिनट चार्ज करें और आपको मिलता है पाँच सौ मिनट का प्ले टाइम। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। इसमें तेरह एम एम के ड्राइवर मिलते हैं और बाकी हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे कुछ आपको वेलकम कार्ड कुछ मिलता है, वेलकम टू द क्रू, और ये है आपका कुछ मैनुअल और उसके साथ साथ यहाँ पे आपको मेन जो टी डब्ल्यू एस मिलता है और यहाँ पे आपको चार्जिंग केबल मिलता है। बॉक्स में इतना ही है और कुछ नहीं है। तो ये आपका टी डब्ल्यू एस है और इस टाइप से कलर में आते हैं, ब्लैक कलर में चार कलर और आता है। ये अंदर वाला जो कलर दिख रहा है वो कलर और वो कलर में आता है और ये अंदर का जो ब्लू दिख रहा है आपको वो ब्लैक कलर रहेगा और बीक और पिंक जैसा है वो कलर में आता है। तो इतने कलर में आपको मिलता है। और मैं फीचर्स की बात कर देता हूँ तो यहाँ पे आपको clear call with A I E N C mode मिल जाता है, one touch play and pause मिल जाता है, यहाँ पे सेंसर दिया हुआ है और इसका स्टीम कुछ इस टाइप से दिखता है आपको। ये क्लासिक डिज़ाइन में है, जैसे पहले आते थे उस टाइप से, ये रबराइज वाले नहीं है। तो जिसको जिसको इशू होता है इस टाइप से तो इसको ना ले, क्योंकि ये कुछ टाइम बाद जो है कान में जो गड़ने लगता है, मुझे तो गड़ता है। वॉइस असिस्टेंट का फीचर मिल जाता है। दस मिनट चार्ज करने में आपको पाँच सौ मिनट का प्ले टाइम मिल जाता है, पचास घंटे का प्ले टाइम मिल जाता है और इसमें आपको साढ़े आठ घंटे का प्ले टाइम मिल जाता है। दोनों बड्स में एक साल की वारंटी मिलती है आपको और तेरह एम एम के इसमें जो है ड्राइवर्स दिए हुए हैं और I P x four की रेटिंग है, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री है। लो लेटेंसी के लिए इसमें गेमिंग मोड दिया है। लेफ्ट वाला आप तीन बार ऐसे ऐसे क्लिक करेंगे तो गेमिंग मोड जो है वो ऑन हो जाता है और ये प्योरली मेड इन इंडिया है। केस की क्वालिटी की बात की जाए तो क्वालिटी मुझे ठीक ठाक लगा, उतना अच्छा भी नहीं लगा, क्योंकि कुछ दिन पहले मैंने वन सिक्स वन की अनबॉक्सिंग करी थी और वो उसका वीडियो आप जाके देख सकते हैं। इसमें भी पचास घंटे का बैटरी बैकअप मिलता है, इसमें भी पचास घंटे का बैटरी बैकअप मिलता है, लेकिन आप साइज़ देख सकते हैं कि ये वाला जो है वन सिक्सटी वन वो कितना pro one one sixty one pro कितना कॉम्पैक्ट है और ये वाला जो है कॉम्पैक्ट बिल्कुल भी नहीं है उतना ज़्यादा। आप साइज़ यहाँ से कंपेयर कर सकते हैं, साइज़ में बहुत जो है वो डिफरेंस आपको दिखाई देगा। और बात की जाए ये स्टीम की, तो ये जो बड्स है वो भी उतने अच्छे मुझे नहीं लगते, क्योंकि इसका भी देखिए आप साइज़ एक तो कंफर्टेबल नहीं लगते हैं इस टाइप से बड्स, और साथ ही साथ इसकी जो साइज़ है, साइज़ थोड़ा अजीब टाइप से, जो लोकल टाइप से आते हैं थोड़े बड़े टाइप से दिखते हैं उस टाइप से ये साइज में आता है। छोटे होते थोड़े से या पतले होते तो भी चल जाता, लेकिन इसकी साइज मुझे थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा। यहाँ नीचे देखेंगे तो यहाँ से आपका जो है चार्ज होगा और यहीं से जो है आपका माइक भी दिया हुआ है, तो डुअल माइक है, क्वाड माइक नहीं है। क्वाड माइक होता तो ज़्यादा बेटर होता। इसकी जो बॉडी है वो फुल शाइनी है और इसमें जो है स्क्रैचेस लगेंगे क्योंकि ये शाइनी है, लेकिन कम दिखेंगे क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे तो स्पार्कल टाइप से डिज़ाइन बना हुआ है, इससे स्क्रैचेस जो है वो कम विजिबल होंगे। हिंज की क्वालिटी ओके ओके है, यहाँ पे कोई लॉक नहीं है, मैग्नेट भी ठीक ठाक है। मैं इसको यहाँ पे इस टाइप से कर रहा हूँ तो ये बहुत प्रेशर के बाद जो है ये एक ईयरबड जो है वो निकला। तो इसका जो साउंड क्वालिटी है वो हम चेक कर लेते हैं। टाइम तक पहले से इसको सुना हुआ है तो साउंड क्वालिटी एकदम बेकार है, आ, ना वोकल्स है, ना ट्रेबल है, ना बेस है, कुछ भी नहीं है। यहाँ पे अगर समझ आ रहा होगा तो आप थोड़ा सा समझने का कोशिश करिए, लेकिन एकदम बेकार क्वालिटी। अगर साउंड क्वालिटी के लिए अगर आप इसको ख़रीदना चाह रहे हैं तो बिल्कुल भी मत खरीदिए, साउंड क्वालिटी एकदम बेकार है। साथ ही साथ अगर आप कॉलिंग के लिए यूज़ करना चाहते हैं इसको तो कॉलिंग के लिए भी आपके जो कुछ काम नहीं आने वाला है। दो ही माइक है इसमें और कॉलिंग क्वालिटी भी उतनी कुछ खास है नहीं। साथ ही साथ जो इसका स्टीम है यहाँ पे देखिए, मैं लगाता हूँ स्टीम तो कितने बड़े दिखते हैं। जैसे लोकल वाले आते हैं जो तीन चार सौ रुपये मार्केट में कुछ उस टाइप से इसका जो है स्टीम जो है वो नज़र आता है। आ, ये वाला पहनते हैं ईयरबड्स तो कोई नहीं बोलेगा कि ये मीवी का है कि कंपनी का आपने लिया है, ये लोकल जैसे ही जो है वो नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे जो है टच कंट्रोल्स दिए गए हैं, यहाँ से प्ले पॉज जो है वो आप कर सकते हैं, कॉल रिसीव एंड कर सकते हैं, बहुत सारे फंक्शन इसमें दिए गए हैं वो ही आप यूज़ कर सकते हैं। तो बात रही वर्डिक्ट की, तो अगर ये प्रोडक्ट आपको मिल जाता है छः सौ से सात सौ के बीच, ज़्यादा से ज़्यादा साढ़े सात सौ, उससे ऊपर के प्रोडक्ट नहीं है। अगर साढ़े सात सौ का भी ये प्रोडक्ट मिल जाता है तो आप परचेस कर सकते हैं। आ, मैं तो बोलूँगा कि अवॉइड करो ये प्रोडक्ट को, आ, लेकिन अगर आपको मिलते हैं ये साढ़े सात सौ के ऊपर, आठ सौ नौ सौ के कुछ इस टाइप से ये प्रोडक्ट मिलते हैं तो इसको कम्प्लीटली अवॉइड कर देना आपको। बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी नहीं है। सात आठ सौ में भी वैल्यू फॉर मनी नहीं है, फिर भी अगर बजट कम हो साढ़े सात सौ तक अगर लेना है आपको, छः सात सौ साढ़े सात सौ अगर लेना हो तो आप इसके साथ जा सकते हैं, नहीं तो बिल्कुल भी वर्थ नहीं है ये। मैंने इसको नौ सौ रुपये में परचेस किया हुआ है तो मुझे लगता है नौ सौ रुपये जो है वो वेस्ट हो गए हैं, ये बिल्कुल भी अच्छा प्रोडक्ट नहीं है। तो आप किसी दूसरे प्रोडक्ट के साथ जा सकते हैं, आप आप 161 प्रो ले सकते हैं, ये ज़्यादा बेटर है आ, इस मीवी से ये वाला 161 प्रो ज़्यादा बेटर है। आप साइज़ में भी कंपैरिजन देख सकते हैं, डबल के आसपास जो है ये बड़ा होगा और ये बिल्कुल भी जो है वो हैंडी नहीं है। यहाँ से देखेंगे आप तो इसका मोटाई भी ज़्यादा है। यहाँ पे आपको टाइप सी चार्जिंग का मिल जाता है, चार्जिंग का पोर्ट मिल जाता है, टाइप सी चार्जिंग का पोर्ट मिल जाता है, ये अच्छा है। बाकी अगर आपको चाहिए ज़्यादा बैटरी बैकअप, बजट कम है तो ही इसको परचेस करें। बाकी अगर प्रो की बात की जाए तो उसमें बैटरी बैकअप और प्राइस इसका अगर साढ़े सात सौ तक, सात साढ़े सात सौ तक मिल जाता है तो आप परचेस करें। बाकी और कोई रीज़न मेरे को नहीं दिखता इसमें कि आप इसको परचेस करें। बाकी कॉन्स की बात की जाए तो बहुत सारे कॉन्स है। एक तो ग्लॉसी फिनिश है, चलिए ठीक है वो भी मैनेजेबल है, लेकिन इसका साउंड बेकार है जो सबसे मेन होना चाहिए। कॉलिंग क्वालिटी है वो उतना डिसेंट नहीं है। साथ ही साथ इसका जो डिज़ाइन है, डिज़ाइन मेरे को बिल्कुल भी नहीं पसंद आया है। यहाँ पे देखिए अब स्टीम का डिज़ाइन हो या फिर आप इस केस का डिज़ाइन हो, मुझे बिल्कुल भी इसका डिज़ाइन जो है वो अच्छा नहीं लगा। बाकी कुछ यूट्यूबर हैं वो बोल रहे हैं कि इसको परचेस कर लेना चाहिए आपको, लेकिन मुझे नहीं लगता इसको परचेस करना चाहिए। और जो जो यूट्यूबर बोल रहे हैं कि इसको आप परचेस कर लें तो हो सकता है कि उनके पास रिव्यू प्रोडक्ट आए, इसलिए वो ऐसा बोल रहे हैं, क्योंकि वो उनको रिव्यू प्रोडक्ट मिलता है, उनको तारीफ़ करना ही होता है। अगर वो निगेटिव्स बताएंगे तो अगले बार से उनके पास जो है रिव्यू प्रोडक्ट जो है वो आना बंद हो जाएगा, इसलिए उनको अच्छा अच्छा बोलना ही पड़ता है प्रोडक्ट्स के बारे में। तो एक चीज़ और है जो मैंने नोटिस किया है, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो है वो एलईडी लगा हुआ है। तो इसको क्या होना चाहिए, आप इस टाइप से जो है लीड ओपन करते हैं तो यहाँ पे बैटरी परसेंटेज का एलईडी जलना चाहिए, तो वो नहीं जलता है। एलईडी पर ये बैटरी परसेंटेज का जो एलईडी है वो नहीं जलता है। मैं दिखा देता हूँ, अभी एलईडी दिखाई नहीं दे रहा होगा। यहाँ पे मैंने चार्जिंग में लगाया और ये एलईडी जो है वो ब्लिंक होने लगा। एलईडी भी ऐसा नहीं है कि चार पॉइंट दिया हुआ है तो एक दो तीन चार करके ऐसा प्रॉपर जले, वो ऐसा जलेगा कि आपको समझ नहीं आएगा कि दो है कि तीन है कि चार है। और आप ऐसे भी ओपन करेंगे तो ये बिल्कुल भी जो है बैटरी परसेंटेज नहीं दिखाता। तो ये दिया ही क्यों है भाई मिवी, ऐसे कैसे काम चलेगा। और एक दिक्कत जो मुझे फेस हुई मैं बता रहा हूँ आपको, ये जो है आ, केस है, यहाँ पे हम जो है इसको आ, डाल देते हैं और यहाँ पे बंद कर देते हैं, तो ये कायदे से ये जो है डिसकनेक्ट हो जाना चाहिए फ़ोन से, लेकिन ये जो है कई बार डिस्कनेक्ट होता भी नहीं है। तो ये इशू इसमें जो है वो आ रहा है, हर बार डिस्कनेक्ट नहीं होता है, कई बार जो है वो कनेक्टेड रह जाता है और आपकी बैटरी जो है वो इसमें जो है अच्छी नहीं चलने वाली है अगर इस टाइप से अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है। बाकी साउंड क्वालिटी की बात की जाए तो इसको मैं ट्रेबल, बेस, वोकल्स तीनों में चार चार स्टार दूंगा दस में, उससे ज़्यादा ये जो है वो वैल्यू नहीं रखता। बहुत ही वाहियात साउंड जो है ये प्रोड्यूस कर रहा है, अच्छा साउंड नहीं प्रोड्यूस कर रहा है। आप इसको इग्नोर करें तो ज़्यादा बेटर है। आप इस बेटर प्रोडक्ट परचेस करिए, क्योंकि अगर आप लंबा चलाना चाहते हैं तो। तो अब हम इस टी डब्ल्यू एस का गेमिंग जो है वो टेस्ट करेंगे, गेम खेलने के लायक है कि नहीं। तो जो अभी देखा आपने ये नॉर्मल मोड में था, हम गेमिंग मोड जो है वो ऑन कर लेते हैं और उसके बाद देख लेते हैं कि क्या डिफरेंस जो है हमको देखने को मिलता है।
Enemies ahead! Enemies ahead!
तो गेमिंग मोड में आपको लेटेंसी हल्की सी कम देखने को मिलेगी, तो हल्की फुल्की जो गेमिंग है आप इसमें कर सकते हैं। ज़्यादा एडवांस गेमिंग सोचेंगे आप प्रो तो इसमें नहीं हो सकता वो चीज़। हल्का फुल्की जो गेमिंग जो है वो आप इसमें जो है ज़रूर जो है खेल सकते।